अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो जैसे कि आप देख सकते हो, आज मैं बना रही हूँ वाल की फल्ली। आप तो जानते ही होंगे कि कोई इसे वाल पापड़ी कहता है, कोई वाल फल्ली कहता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मैंने वाल की फल्ली ले ली हूँ एक पाव। और इसे हमें अच्छे तरीके से साफ़ करके और इसे इस तरीके से, जैसे कि आप देख सकते हो मैंने कैसे कट की हूँ। और ये यहाँ से इसके साइड में से जो रेशे निकलते हैं ना, वो रेशे निकाल करके अच्छे तरीके से उसे पीस में कट कर लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो मैंने किया है छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे इसे। और यहाँ पर मैंने अपने ज़रूरत के हिसाब से हरी मिर्च और कुछ लहसुन ले ली हूँ, लहसुन की कलियाँ। और यहाँ पर मैं फली, मूंगफली डाल के बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मुझे जितनी चाहिए उतनी मूंगफली ले ली हूँ मैंने। और मूंगफली को यहाँ पर हल्का सा हम भून लेंगे। ये देखिए आप देख सकते हो भून ली मैंने। और भूनने के बाद इसे हम आ, मिक्सी में पीसना है हमें दोनों चीज़ों को। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फली को कट करके मैंने पानी में डाल दी हूँ। इसमें मैं एक आलू डाल रही हूँ। आलू के भी छोटे छोटे टुकड़े करके रखी हूँ मैंने। और ये फली के छिलके मैंने उतार ली। आप चाहो तो उतार सकते हो छिलके या फिर बिना मतलब छिलके के साथ ही पीस सकते हो। तो यहाँ पर मैंने मिक्सी के जार में हरी मिर्च और लहसुन को डाल दी हूँ पहले। इससे हम एक बार अच्छे तरीके से मतलब घुमा लेंगे। और जैसे ही मिक्सी में हरी मिर्च और प्याज, हरी मिर्च और लहसुन हमारा बारीक हो जाता है मतलब इतना नहीं दरदरा सा रखना है, उसके बाद हमें फली डालना है। तो फली डालने के बाद आप देख सकते हो मैंने कैसे मोटा मोटा इसे कूट लिया है अच्छे तरीके से फली को, मूंगफली और हरी मिर्च और लहसुन को। तो हम अब हमारे जिसमें हमें बर्तन में बनाना है उसमें तेल डालेंगे। तो यहाँ पर मैं कुकर में बना रही हूँ। आप चाहो तो पैन में भी बना सकते हो, मैं दोनों चीज़ों में बनाती हूँ। थोड़ा जल्दी था मुझे, इसलिए मैं कुकर में बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने तेल डाली, तेल के अंदर मैंने ज़ीरा डाल दी हूँ। ज़ीरा डालने के बाद में हमने जो हरी मिर्च और लहसुन और मूंगफली को मिक्सी में ग्राइंड करके निकाले थे मोटा मोटा कूट कर, उसी तरीके से तेल में उसे डाल देंगे और थोड़ी देर के लिए इसका कच्चापन दूर हो जाए, इसे तेल में अच्छी तरीके से हम फ्राई कर लेंगे। और फ्राई करने के बाद में इसे हम नमक डाल देंगे इसके अंदर, जितना हमें ज़रूरत के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद में इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। ज़्यादा चीज़ें इसमें नहीं जाती है इस सब्ज़ी बनाने में, लेकिन ये माशाल्लाह बनकर बहुत अच्छी तैयार होती है, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा मसाला अच्छे तरीके से भुन चुका है। ये देखिए तेल भी अलग हो गया, सेपरेट हो चुका है हमारे हरी मिर्च से। जैसे ही हमारा मसाला अच्छे तरीके से भुन जाए, उसके बाद में मैंने जो यहाँ पर फल्ली को कट करके आलू मिक्स करके धोकर अच्छे तरीके से छन्नी में रख दी थी, वो हम इसमें मिक्स कर देंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैं डाल रही हूँ, यहाँ पर मैंने इसे डाल दी इसमें और इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद में आप देख सकते हो इसे अच्छे तरीके से हिला लेंगे ताकि हमारे जो मसाले, हरी मिर्च मूंगफली, लहसुन, ये सभी चीज़ों का, हल्दी, नमक, ये सभी चीज़ों का अच्छे तरीके से टेस्ट उसमें एक जैसा हो जाए। तो हमें इसे मिक्स करना है। आप देख सकते हो कलर कितना अच्छा आया है। तो अब हम इसे हल्का सा इसमें पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद में इसे दो से तीन सीटी ले लेंगे और इसमें प्रेशर कुकर के अंदर ढक्कन लगा करके रख देंगे। इसको भी अच्छे तरीके से पानी डालने के बाद में मिक्स कर देंगे ताकि पानी सब तरफ़ से इक्वल हो जाए। आप देख सकते हो यहाँ पर मेरी फली को जोश आ चुका है। तो जैसे ही फली को जोश आ गया उसके बाद में हम इसे ढक्कन लगाकर इससे कम से कम दो से तीन सीटी ले लेंगे। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और अगर कोई नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और अगर कोई पुराने हैं सब्सक्राइबर तो लाइक, शेयर कीजिएगा। देखिए यहाँ पर जैसे ही सीटी दो से तीन सीटी हो चुकी थी, मैंने यहाँ पर प्रेशर कुकर को खोल दी हूँ और आप देख सकते हो माशाल्लाह कितने अच्छे से बन कर के तैयार हुई हमारी वाल पापड़ी की फल्ली। मैंने यहाँ पर इसे प्लेट में निकाल ली हूँ। देखिए कितने अच्छे से बनकर तैयार हुई है। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ, लाल मसाले में भी बनाती हूँ। किसी दिन मैं भी वो भी बनाना आपको बताऊँगी। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। मिलती हूँ किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और ये रेसिपी कैसी लगी आपको ज़रूर से बताना मुझे कमेंट में।